ये जो स्प्रेड है वायरस का, वो दो रूट से मेनली है। इनहेलेशन से मतलब सांस के रास्ते, चाहे वो नाक के रास्ते हो, चाहे मुँह के रास्ते हो, वो मेनली सोर्स ऑफ स्प्रेड है। और दूसरा जो कम सोर्स ऑफ स्प्रेड है वो सरफेस कॉन्टैक्ट है, हालाँकि इसके बारे में एक मत राय नहीं है। सरफेस कॉन्टैक्ट जो है वो कई बार आ, माना गया है कि होता है, कई बार माना गया है कि नहीं होता है। और रूट्स जो हैं जैसे रेक्टल रूट है, मल मूत्र के द्वारा इसका प्रकोप जो है फैलता है, इस बारे में अभी तक पूरी तरह से सहमति नहीं है। जहाँ तक COVID-19 के टेस्ट का सवाल है, जो मेनली टेस्ट हम करते हैं, जैसे किसी को बुखार आना शुरू होता है तो सबसे पहले उसको ये देखा जाता है कि वो बुखार किस तरह का है। अभी जो सेकेंड वेव स्टार्ट हुई है इंडिया में, भारत में स्टार्ट हुई है, उसमें बहुत तेज़ी से बुखार आता है, उसके साथ साथ ही सांस की और सांस लेने की कठिनाई जो है वो बहुत तेज़ी से आती है और बहुत सारे केसेस में बहुत ही हाई मोर्टेलिटी है, मृत्यु दर बहुत ज़्यादा है। इसलिए इसमें टेस्ट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। पहली बात तो बुखार आए तो आज की तारीख में डिक्टम ये है, निर्देश ये है कि वो कोविड ही है जब तक कि उसको प्रूव ना कर दिया जाए कि वो नहीं है। उसको प्रूव करने में जो टेस्ट हम कॉमनली मान मानते हैं, कुछ खून की जांचें हैं जिनको हम इन्फ्लामेटरी मार्कर्स कहते हैं। वो रूटीन के पाँच छः टेस्ट हैं जो हम करते हैं जिससे पता चले कि शरीर में उस कीटाणु का प्रकोप कितना है। दूसरा है छाती का एक्सरे या छाती का सीटी स्कैन, जिससे हमें पता चले कि उसने सांस की नलियों को और सांस के फेफड़ों को कितना अफेक्ट कर दिया है। और तीसरे जो टेस्ट हम मानते हैं जिसको जो कि गोल्ड स्टैंडर्ड है वो R T P C R. R T P C R का मतलब है reverse transcriptase polymerase chain reaction. हम आर टी पी सी आर के ज़रिए नाक के और मुंह के रास्ते स्वाब लेके ये चेक करते हैं कि ये जो कीटाणु है हमारे शरीर में कितना है। इसकी जो सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी है, मतलब अगर ये टेस्ट पॉजिटिव आता है तो ये कोविड होने की संभावना 96 से 99 परसेंट है। इसकी जो सेंसिटिविटी है वो अराउंड 84 परसेंट है, मतलब 14-15 परसेंट केसेस में ये गलत भी हो सकता है। R T P C R के साथ जो टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है वो सी टी स्कैन है छाती का, जिससे पता चले कि इसने छाती को कितना अफेक्ट किया है, फेफड़ों में कितना इसका संक्रमण हुआ है। फेफड़ों में जो इसका संक्रमण है वो मेनली जिसको हम फ्लफ़ी शेडोज़ कहते हैं, जब फेफड़ों में संक्रमण के साथ ही सांस लेने में दिक्कत होती है, छाती में कई तरह के निशान नज़र आने लगते हैं, जिसकी स्कोरिंग सिस्टम, जिसको हम कोरेड स्कोरिंग कहते हैं, उसके आधार पे ये फैसला होता है कि हम किस माइल्ड या मॉडरेट या सीवियर कैटेगरी में आ रहे हैं।
जो लोग माइल्ड हैं कैटेगरी में आते हैं, जिनको सांस की दिक्कत नहीं है, उनके लिए सलाह ये दी जाती है कि वो घर में रहें, अपने आप को बचा के रखें और अपना ऑक्सीजन लेवल और साथ में बुखार को नियम से नापते रहें ताकि पता चले कि ये इसमें <clears throat> ऑक्सीजन लेवल मेंटेन हो रहा है, बुखार बढ़ नहीं रहा है। और साथ में अगर इन्फ्लामेटरी मार्कर्स जो हैं, खून की जांचें कुछ प्रॉब्लम दिखा रही थी इनिशियली, तो उसको हर तीसरे चौथे दिन चेक कर लिया जाए ताकि पता चले कि वो बढ़त में तो नहीं है। ये जनरल बातें हैं। आज की तारीख में जो सेकेंड वेव आई है वो बहुत हाई मोर्टेलिटी के साथ आई, बहुत ज़्यादा मृत्यु दर है उसके साथ। इसलिए इसमें एक्शन लेने का टाइम तभी है जैसे ही सांस की दिक्कत हो, नंबर वन, बुखार जो आम क्रोसिन से या पैरासीटामोल से कंट्रोल नहीं हो रहा, नंबर दो, और तीसरी चीज़ जब आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि पेशेंट को क्या हो रहा है, अजीब से सिम्टम आने लगे हैं, तो बेहतर यही है कि उसको कोविड मान के उसका इलाज या उसका टेस्टिंग कर ली जाए। न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशंस की हम बात करें तो मेनली जो कॉम्प्लिकेशंस हमारे सामने नज़र आ रहे हैं वो स्ट्रोक के रूप में नज़र आ रहे हैं। स्ट्रोक यानी पक्षाघात या पैरालिसिस। पैरालिसिस के अटैक्स की जो दर है वो बहुत बढ़ गई है। इसमें दो कारण हैं, एक तो थ्रोम्बोसिस है। एक थ्रोम्बोसिस का मतलब जो खून के थक्के जम जाते हैं, उसकी वजह से खून की धमनियाँ जो हैं दिमाग की वो ब्लॉक हो जाती हैं, उसके साथ ही ब्रेन के अंदर पक्षाघात होता है। ये दोनों तरह से हो रहा है, क्लॉटिंग भी है और ब्लीडिंग भी है, मतलब खून की नस फट भी जाती है और खून की नस ब्लॉक भी हो जाती है। दूसरी न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशंस जिसके बारे में हम बात कर सकते हैं वो है जीबी सिंड्रोम या डीमाइलिनेटिंग डिसऑर्डर्स। जीबी सिंड्रोम का मतलब होता है कि जो शरीर की नसें हैं वो कमज़ोर पड़ जाती हैं, उनकी झिल्ली उतर जाती है। ये किसी भी वायरल इन्फेक्शन के बाद बहुत कॉमन है, लेकिन कोविड के साथ भी बहुत कॉमनली देखा जा रहा है। किसी को भी अगर पैरों में, हाथों में कमज़ोरी आने लगी है और वो बढ़ती जा रही है, लेकिन मरीज़ होश में है, तो ये मान के चला जाए कि उसको जीबी सिंड्रोम हो रहा है। इसके साथ पॉलीन्यूरोपैथी और साथ में जो मरीज़ आईसीयू में रहते हैं, जो आईसीयू में दवाइयाँ तरह तरह की लेते हैं, उसके साथ न्यूरोपैथी होने की संभावना बहुत बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट हम छोटी सी बात करते हैं इसकी दवाइयों के बारे में। जो दवाइयाँ अभी आज की तारीख में हैं, जो प्रूवन दवाइयाँ हैं वो दो ही हैं, एक स्टेरॉइड्स हैं और एक रेमडेसिविर, जिसके बारे में हम बात, एंटीवायरल ड्रग्स के बारे में बात कर रहे हैं। बाकी पद्धतियों के बारे में अभी चर्चा चल रही है। कोई भी चीज़ को हम फुल प्रूफ या ऐसा नहीं, अचूक नहीं कह सकते, क्योंकि ये कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो हैं सब में काम नहीं करती हैं। स्टीरॉइड्स तब स्टार्ट किए जाते हैं जब बुखार नहीं उतर रहा है, पेशेंट को सांस में दिक्कत है। आमतौर से इसका समय पाँच से छः दिन बाद आता है।
रेमडेसिविर का जो मेन रोल है वो वायरल मल्टीप्लिकेशन को रोकने में है। रेमडेसिविर का रोल होता है जब वो दूसरे से तीसरे दिन स्टार्ट किया जाए। अगर उसको आठवें नौवें दिन के बाद रेमडेसिविर देना है तो उसका कोई लॉजिक नहीं है, कोई तुक नहीं है, क्योंकि तब तक वायरस मल्टीप्लाई करना बंद कर देता है। वायरल लोड जो है, वायरल लोड इस समय एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा है और इस समय रिकमेंडेशन यही है कि जैसे ही डिटेक्ट हो, बुखार आया है और आपको डिटेक्ट हो कि R T P C R positive है, उसकी सेंसिटिविटी ज़्यादा है, तो उसमें रेमडेसिविर का रोल है। लेकिन कुछ लेटेस्ट स्टडीज़ ये भी बता रही है कि रेमडेसिविर बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है। बस आखिरी की दो लाइनें मैं बोलना चाहूँगा वैक्सीन के बारे में। अब बहुत सारे पेशेंट हैं जो हमारे न्यूरोलॉजी के पेशेंट हैं जिसमें दौरे की दवाइयाँ चल रही हैं, उसके साथ साथ उनको खून पतला करने की दवाइयाँ चल रही हैं। तो बार बार ये सवाल पूछा जाता है कि क्या हम वैक्सीन लगवा लें? इस समय जो इंडिया में दो वैक्सीन अवेलेबल हैं, कोविशील्ड जो एस्ट्राजेनेका का मॉडिफाइड इंडियन वर्जन है और कोवैक्सीन, ये दोनों अवेलेबल हैं। जो स्टडीज़ बता रही हैं कि एस्ट्राजेनेका या कोविशील्ड का वैक्सीन है उसके साथ थ्रोम्बोसिस का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा है, उसके साथ खून गाढ़ा होकर उसमें ब्लॉकेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो जो लोग खून पतला करने की दवाई ले रहे हैं या जिनका खून गाढ़ा माना जा रहा है, उनको पहले आइडली अपने डॉक्टर से सलाह ले लेनी चाहिए कि वो वैक्सीन लगवाएं या ना लगवाएं। लेकिन इस समय जो भारत में स्थिति बनी हुई है कि बहुत ज़्यादा वायरल लोड है, चार लाख से ज़्यादा केस पर डे आ रहे हैं, तो इस समय रिकमेंडेशन यही है कि वैक्सीनेशन को थोड़ा सा स्लो डाउन किया जाए। वैक्सीनेशन में हम लाइव अटेनुएटेड वायरस, मतलब कुछ अर्धमरा सा वायरस हम इंजेक्ट करते हैं बॉडी में इम्यूनिटी लाने के लिए। तो इस तरह का वैक्सीन अगर हम इंजेक्ट करेंगे हाई वायरल लोड के साथ, तो कई बार हमारे कोविड ना होते होते भी कोविड होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो एस्ट्राजेनेका का वैक्सीन ठीक है, कारगर है, बहुत सारे स्ट्रेन्स के अगेंस्ट भी इफेक्टिव है, बट थ्रोम्बोसिस का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा है। जो तो इसके बारे में रिकमेंडेशन यही होती है कि इसको थोड़ा सा अभी होल्ड पे रखा जाए। बस इतना ही कहना था दोस्तों, अपना ध्यान रखें, सेफ रहें, स्वस्थ रहें। बाकी जो जनरल बताई जाती हैं बातें कि मास्क पहन के रखें और दूरी बना के रखें, उसके बारे में सोचना भी नहीं है, वो करना ही करना है। ये सब चीज़ें जो हमने बताई हैं ये सिर्फ इसके लिए हैं कि स्पेसिफिकली कुछ हम बात करना चाह रहे थे, लेकिन मास्क पहनना, दूरी बना के रखना, बार बार हाथ धोना, साफ़ सफाई का ध्यान रखना और कोशिश ये करना कि जो आपके सर्फ जो आपके कॉन्टैक्ट्स हैं उनको भी ये बीमारी ना हो जाए, इस बात का ध्यान रखना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नमस्कार।